दोस्तों स्वागत है आप सभी का Exams with M S YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको chapter number two sorry chapter number three class tenth chemistry के बहुत ही इंपॉर्टेंट Bahuvikalpiy prashn. इन बहुविकल्पीय प्रश्नों को आप अगर तैयार करेंगे तो ये आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। तो चैप्टर नंबर दो है हमारा, सॉरी चैप्टर नंबर थ्री है धातु तथा उपधा धातु तथा अधातु, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। तो चलिए लेते हैं हम अपना पहला क्वेश्चन। तो एंटीमनी क्या है? धातु है ऑप्शन ए, बी अधातु है, सी उपधातु है या डी मिश्र धातु है। तो एंटीमनी एक उपधातु होती है, ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए दूसरा प्रश्न लेते हैं। दूसरा प्रश्न है आघात वर्धनीयता कौन सा तत्व प्रदर्शित करेगा? आघात वर्धनीयता, दोस्तों हम जानते हैं कि आघात वर्धनीयता क्या होती है कि अगर हम किसी आ, किसी पदार्थ को अगर हम हथौड़े से पीटते हैं, अगर वो फैले यानी कि उसमें प्रसार हो, उसका आ, उसकी पतली पतली चादरें बनाई जा सकें उसको पीट कर, तो उसमें आघात वर्धनीयता का गुण पाया जाएगा। तो ज़्यादातर जो धातुएं होती हैं उसमें आघात वर्धनीयता का गुण पाया जाता है। तो देखिए सल्फर तो धातु है नहीं, फास्फोरस भी धातु नहीं है, आयोडीन भी धातु नहीं है, तांबा एक धातु है, जैसे तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम ये सब धातु है, तो इनमें आघात वर्धनीयता का गुण पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी सही है, तांबा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम अपना। निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ सामान्य ताप पर ही अभिक्रिया कर लेती है, अर्थात हाइड्रोजन गैस निकालती है? दोस्तों धातु निम्न में से कौन सी धातु जल के साथ सामान्य ताप पर अभिक्रिया कर लेती है, अर्थात हाइड्रोजन गैस निकालती है, या कौन सी धातु ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है? कौन सी धातु ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है? ऑप्शन है हमारे पास चार, A copper, B iron, C magnesium या डी सोडियम और कैल्शियम। तो सोडियम और कैल्शियम जो एस ब्लॉक के तत्व हैं वो जल के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन गैस देते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, सोडियम और कैल्शियम। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल में अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देती है? तो यहाँ देखिए एजी यानी कि सिल्वर, तो ये एस ब्लॉक का तत्व है नहीं। ऑप्शन नंबर बी है सोडियम, जो कि एस ब्लॉक के तत्व हैं। एस ब्लॉक का तत्व, जो एस ब्लॉक के तत्व होते हैं वो ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस दे देते हैं। एल्यूमिनियम आपका पी ब्लॉक का तत्व है, कॉपर डी ब्लॉक का तत्व है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सोडियम। सोडियम क्या करेगा कि ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा युगल, युगल का मतलब जोड़ा, विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है? N A C A विलयन एवं कॉपर धातु, बी ऑप्शन है मैग्नीशियम क्लोराइड विलयन एवं एल्यूमिनियम धातु, सी ऑप्शन है हमारा फेरस सल्फेट विलयन एवं सिल्वर धातु, डी ऑप्शन है हमारा सिल्वर नाइट्रेट विलयन एवं कॉपर धातु। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, सिल्वर नाइट्रेट विलयन और कॉपर धातु। ये क्या करेंगे कि विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करेंगे जब हम इनकी अभिक्रिया कराएंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलेय है, यह तत्व क्या हो सकता है? कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलेय है, यह तत्व क्या हो सकता है? ए ऑप्शन ए है calcium, B carbon, C silicon, D लोहा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, कैल्शियम। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। लिखा हुआ है कि खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक के बजाय टिन का लेप होता है। खाद्य पदार्थों के जो डिब्बे होते हैं, जो डिब्बाबंद खाद्य पदार्थ होते हैं, खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक के बजाय टिन का लेप होता है। तो इसका कारण आपको देखना है कि इसका क्या कारण हो सकता है। तो ऑप्शन ए है टिन की अपेक्षा जिंक महंगा है, ऑप्शन बी है टिन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक है, ऑप्शन सी है टिन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रिया अभिक्रियाशील है, टिन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। तो दोस्तों अगर कोई आ, कोई तत्व ज्यादा अभिक्रियाशील होगा तो उसमें क्या होगा कि जंग लगने की ज्यादा संभावना रहेगी। इसीलिए क्या है कि ऑप्शन नंबर सी सही है, टिन की अपेक्षा जिंक ज्यादा अभिक्रियाशील है, इसीलिए खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक के बजाय टिन का लेप किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल में अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है? ए ऑप्शन है आयरन, बी ऑप्शन है जिंक, सी ऑप्शन है कॉपर, डी ऑप्शन है मैग्नीशियम। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, कॉपर। कॉपर धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करेगी। क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल में से हाइड्रोजन विस्थापित करती है? Magnesium, B platinum, C copper, D mercury. तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, मैग्नीशियम, क्योंकि जो एस ब्लॉक के तत्व होते हैं वो अम्ल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, मैग्नीशियम। नेक्स्ट प्रश्न है, जस्ता धातु हाइड्रोक्लोरिक यानी कि एच सी एल से क्रिया करके कौन सी गैस निष्कासित करती है? तो जस्ता यानी कि जिंक अगर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया करेगा तो कौन सी गैस निष्कासित करेगा? हाइड्रोजन। रिएक्शन को इस तरह से हम लिख सकते हैं, Z N plus two H C L बन जाएगा हमारा Z N C L two यानी कि zinc chloride plus H two gas. तो जो जिंक है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देगी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही है।
अगला प्रश्न है हमारा, फफोलेदार तांबे में कॉपर का प्रतिशत क्या होता है? ब्लिस्टर कॉपर कहते हैं फफोलेदार तांबे को, ब्लिस्टर कॉपर कहते हैं। तो ब्लिस्टर कॉपर में कॉपर का प्रतिशत क्या होता है? ए अट्ठानवे प्रतिशत, बी दो प्रतिशत, सी सत्तर प्रतिशत या डी तीस प्रतिशत। तो ब्लिस्टर कॉपर कॉपर का शुद्धतम रूप होता है, शुद्धतम नहीं शुद्ध रूप होता है कम से कम, तो इसमें अट्ठानवे प्रतिशत कॉपर की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, फफोलेदार कॉपर है क्या है? ए ऑप्शन शुद्ध कॉपर है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्योर है, बी कॉपर का अयस्क है, सी कॉपर की मिश्र धातु है या डी ऐसा कॉपर है जिसमें दो प्रतिशत अशुद्धियां होती हैं। तो हम जानते हैं कि फफोलेदार कॉपर में, फफोलेदार तांबे में, ब्लिस्टर कॉपर में कॉपर का प्रतिशत होता है अट्ठानवे प्रतिशत और दो प्रतिशत इसमें अशुद्धियां उपस्थित होती हैं। तो फफोलेदार कॉपर क्या होगा? ऐसा कॉपर जिसमें दो प्रतिशत अशुद्धियां होती हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मैट में मुख्यतः क्या होता है? F E S, B C U two S, C C U two S plus F E S, D है ऑप्शन है सी you to S तथा एफ ई एस। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, सी you to S और यानी कि क्यूप्रिक सल्फाइड और फेरस सल्फाइड इसमें उपस्थित होता है मैट में। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा कि ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र क्या है? ए ऑप्शन है C U two S, B option है सी you two O यानी कि क्यूप्रिक ऑक्साइड, ये है आपका C U F E S two और या D C U C O three. तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। ताम्र ग्लांस जिसको कहते हैं, ताम्र ग्लांस का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C U two S. Option number A सही है, सी you to S. Next प्रश्न लेते हैं हम, कॉपर पायराइट को वायु में गर्म करके सल्फर कॉपर पायराइट को वायु में गर्म करके सल्फर को दूर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ए निस्तापन, बी भर्जन, सी प्रगलन या डी आपका बेसमरीकरण। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। कॉपर पायराइट को वायु में गर्म करके सल्फर को दूर करने की प्रक्रिया को हम भर्जन कहेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, परावर्तनी भट्टी का प्रयोग किसमें होता है? परावर्तनी भट्टी का उपयोग किसमें होता है? ऑप्शन ए प्रगलन में, बी निस्तापन में, सी बेसमरीकरण में या डी अतिशीतलन में। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, परावर्तनी भट्टी का यूज होता है निस्तापन की प्रक्रिया में। अगला प्रश्न है कि लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? नंबर ए ग्रीस लगाकर, बी पेंट लगाकर, सी जिंक की परत चढ़ाकर, डी ये सभी। तो ऑप्शन नंबर सी सही है कि लोहे के फ्राइंग पैन पे अगर हम जंग लगने से इसको बचाना चाहते हैं तो अगर हम उस पर जिंक की परत चढ़ा देंगे तो उसका गैल्वनीकरण हो जाएगा और फिर उसमें जिंक नहीं सॉरी जंग नहीं लगेगी। तो ऑप्शन नंबर सी सही है, जिंक की परत चढ़ाकर। लोहे पर जिंक की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को गैल्वनीकरण कहते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, मुद्रा मिश्र धातु है, यानी कि ऐसी मिश्र धातु जिससे सिक्के बनाए जाते हैं। मुद्रा मिश्र धातु कौन सी है? ए ऑप्शन है कॉपर पचानवे प्रतिशत, टिन चार प्रतिशत और फास्फोरस एक प्रतिशत। बी ऑप्शन है कॉपर अस्सी प्रतिशत, जिंक बीस प्रतिशत। ऑप्शन सी है कॉपर अट्ठासी प्रतिशत, टिन बारह प्रतिशत। ऑप्शन डी कॉपर नब्बे प्रतिशत, जिंक दो प्रतिशत, टिन आठ प्रतिशत। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। मुद्रा मिश्र धातु, जिस मिश्र धातु से सिक्के बनाए जाते हैं उसमें कॉपर पचानवे प्रतिशत, टिन चार प्रतिशत और फास्फोरस एक प्रतिशत होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही है, ऑप्शन नंबर ए। पीतल है, धातु है, अधातु है, उपधातु है, मिश्र धातु। हम तो जानते हैं कि पीतल मिश्र धातु है। मिश्र धातु ऐसी धातु हैं जो दो या दो से अधिक धातुओं के मिश्रण से बनती हैं, तो पीतल एक मिश्र धातु है। नेक्स्ट है हमारा कि जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु उपस्थित नहीं होती। इसका नाम तो जर्मन सिल्वर होता है लेकिन इसमें सिल्वर उपस्थित नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। जर्मन सिल्वर में सिल्वर यानी कि एजी उपस्थित नहीं होगी। कांसे की प्रतिमाएं बनी होती हैं, ए ऑप्शन कॉपर जिंक की, बी ऑप्शन कॉपर और टिन की, सी ऑप्शन कॉपर और निकिल की, डी ऑप्शन कॉपर और आयरन की। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, कॉपर यानी कि सी यू और एस एन। कॉपर और टिन के मिश्रण से जो मिश्र धातु बनती है उससे कांसे की प्रतिमाएं बनाई जाती हैं। अमलगम होते हैं, ए उपधातु, बी मिश्र धातु, सी यौगिक, डी विषमांगी मिश्रण। तो अमलगम मैं आपको बता दूं बता देता हूं कि अमलगम क्या होते हैं। अमलगम ऐसी मिश्र धातु हैं जिसमें मरकरी उपस्थित होती है, एच जी। तो अमलगम क्या है कि ये विषमांगी मिश्रण होते हैं, सामांगी मिश्रण नहीं होते, ये विषमांगी मिश्रण होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है P B N O three, P B N O three का whole twice, P B N O two का होल ट्वाइस या पी बी ओ। तो ये तो लेड ऑक्साइड है, ये लेड नाइट्राइट है, ये लेड नाइट्रेट है और ये ऐसा स्ट्रक्चर नहीं बनेगा क्योंकि P B पर टू पॉजिटिव होता है और N N O three पर वन पॉजिटिव। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही है, लेड नाइट्रेट का सूत्र होगा P B N O three का whole twice. Option number option number B lead nitrate. तो यहाँ पर ये ऑप्शन नंबर ए दिखा रहा है, ये गलत होगा क्योंकि P B पर टू पॉजिटिव होता है और एन ओ थ्री पर वन पॉजिटिव, तो लेड नाइट्रेट का सूत्र होगा बी। तो ये था हमारे Bahuvikalpiy prashn चैप्टर नंबर थ्री धातु और अधातु के। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks for watching and listening me. Exams with M S को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्नों के लिए, मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर और भी बहुत कुछ स्टडी मटेरियल के लिए। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you and bye bye.